एम फाउंडेशन द्वारा आज के इस मेडिकल कैम में हमारे इस एम फाउंडेशन की अद्धिक्षा एड़ोकेट सिमाताईशिन दे उनके सभी कारे करते पदाधिकरी आज यहां पर मौझूद है सुबह आठ बजे से यहां पर मेडिकल कैम जो विशेश रूप से आखों की जाँच के लिए आखों में होने वाले मुतिया के लिए उसके ऑपरेशन के लिए ऐसे ही आज के शिबिर का आयोजन हमारी आड़ोकेट सिमाताईशिन दे निजी ने किया है मैं मानता हूँ कि समाज के विबिन अस्तर के विबिन लोगों के साथ हमारा कुछ ना कुछ देना लगता है हम कुछ ना कुछ देना चाहते हैं समाज में काम करते समय न भलके सिर्व राजनीतिक पार्टी में काम करने का मौका बहुत सारे लोगों को मिलता है लेकिन राजनीती में न रहते हुए भी समाज की मैं सेविका हूँ, समाज के लिए काम करते हूँ, समाज के छोटे-छोटे तपके में रहने वाले हर गरीब तक पहुंचना चाहती हूँ एसे सोच के काम करने वाली एडवोकेट सीमा शिंदे जी का आज का ये एम फांडेशन का कारेकरम बहुत महतोगत। कामों करते हैं और लोग भी इतनी बड़ी संक्या में यहां पर आकर उनको प्रतिसाथ दिया इसलिए मैं जंता-जंडदन का भी अमेजिन दन करना चाहूंगा चोटी उमर में इस प्रकार के कामों को लगन के साथ में करना यह बहुत बड़ी उपलब देश है मैं मानता हूं क था तब से इस प्रकार का काम करना मैंने प्रारम किया और लोगों ने मुझे दिल्ली से लेकर दिल्ली तक का सफर पूरा किया और ऐसे ही काम करते करते समाज के लिए देश के लिए कारेकरता और नेता तैयर होते हैं और कारेकरता और नेता के माद्दन से समाज की सेवा होत जिसे लोगों का साथ में जुड़ने से अपनापन का भाउना पैदा होता है और अपनापन का भाउना ही समाज और देश को आगे ले जाता है इसलिए मैं फिर एक बार सीमत आए उनके सभी साथियों का दिल की घहराई से अभी दंदन करता हूं उन्हीं दन्याव भी देता कि यह कार्या आप लगातार करते रहें एक सांशत के नाते मेरी जब कभी आउशक्ता पड़ीगी तो मैं आकर उनको सहीयोग देने के लिए हमेशा तर्थ पर रहूंगा क्या कैना क्या कैना क्या कैसे चोसर जी इंदे बारे में सबसे पहले तो मैं सीमा शिंदी जी को हमारे एमस फाउंडिशन की अध्यक्ष है इनको इनके बहतरीन काम के लिए इनको मैं साधुआ देता हूं बहुत बहुत तारिक करता हूं क्या आज के इस कलियोग में मानों सेवा इससे हमारा समाज बहुत धूर है इसका बीड़ा सी अधिन उठाया है यह अपने बहुत बड़ी बात है घरीब तब के लोगों को इन्होंने मुख्त में चश्मा वित्रम और अगर उनके आई शेकब कर रही है आई शेकब में अगर कोई कैट्रेक का आपरेशन निकलता है तो वह आपरेशन भी हमारे मुरावे जेपी अलम प आपरेशन की तरफ से मैं एड्विकेट सीमा शिन दे मैं यहां पर मेरे कार्यकरताओं के साथ शिबिर अखों का शिबिर रखा है उसके लिए जो आखों जैसे अभी सुनिरानी जी ने कहा कि आखों की मरमत करना है आखों के लिए जो टेस्टिंग करना है जो जरूरत रहती है जो नॉर्मली अंडर प्रिविलेज़ लोग करने ही पाते है उनके लिए थोड़ा मेरी तरफ से थोड़ा है करने के लिए मैंने यह कैम रखना है अभी कैसे हैं फांडेशन यह 2013 से अपना रिजिस्टर है इसमें कैसे अंडर प्रिविलेज़ जो भी लोगों को हल्प चा की तरफ जादा ध्यान देते हैं और इसके लिए अम लोगों ने सुचा कि यहां पर अभी यह स्लम में आखू की मरमत करने के लिए कैटरेक का फ्री चेक अप कर किया जाए और उनको फ्री ऑपरेशन दिया जाए फ्री चश्मे दिये जा रहे यहां पर कैसे लोग खुद अ की तरफ से उनको यहां पर लेके आए और उनकी आज यहां पर हर साल की तरह एमस फांडेशन की एड़ोकेट सीमा ताही शिंदे जी की और से और उनकी टीम की और से बहुत ही एक अच्छा उपकर्म यहां पर उनकी ने शुरू किया है आज इस विभाग की जनता के लिए आखों का फ्री में चेक अप है मुब्त में चश्मे दिये जा रहे है उसी प्रकर से ब्लड चेक अप यहां पर प्रोग्राम उनको ने रखे मैं मुंबई कॉंग्रेस की और से महाराश्रा कॉंग्रेस की और से उनको शुबकामनाय देता हूं और ऐसे ही अच्छे चे काम जने हीत के काम उनके हातों से आगे भी होते रहे इस जनता की सेवा उनके हातों से होती रहे इसी शुबकामनाय मैं दूंगा जनता के हीत में कई एसे प्रोग्राम उन्ह कुछ शुबक आमने दूंगा और आगे के